कि यह सबसे पहले तो यह तीन लोग जो चीत्र लाएं वो SPG वाले कलेक कर ले SPG वाले इसको कलेक कर ले भारत माता की भारत माता की सकल हाबडा उलू बेरिया बासिदेर आमार साधर नोमस्कार जानाई मैं महान संतों की इस धर्ती को प्रणाम करता हूँ हावडा की ये धर्ती बेलूर मट की ये तपो भुमी आज मोधी जो कुछ बी है यहां के आशिरवाद है ये भुजूर माता जी को एक चैर दे दे जिए भैई ये भुजूर माता जी नियुक एक कुरसे दे दे जिए माताजी को हाण मा बैठिये मा बैठिये अब बैठिये बाद आपका अथिर्वाद मिल गया है मुझे आपका अब बैठिये अब बैठिये भाईयो बैनो आज मैं जो कुछ भी हूँ वो इसी भूमी के आशिरवाद से हूँ अब आगे मेरे जीवन में लक्ष और भी बड़े हैं मेरे लिए नहीं आपके लिए मेरे लिए नहीं आपके बच्चों के लिए मेरे लिए नहीं मा भारती के लिए संकल्प भी और उंचे हैं और आपका ये प्यार बता रहा है आप जो मुझे भरपूर आशिरवाद दे रहे हैं किसी के भी जीवन में अरे चुनाव तो आते हैं जाते हैं ये प्यार ये आशिरवाद ये अमरत्व लेकर के आते हैं साथियों मोधी देश की गरीब दली पिछड़ा आदिवासी की सेव्या करने के लिए परमात्मा ने उसे इस धर्ती पर जन्म दिया है आप याद करिये पहले पार्टियां आपका वोड तो ले लेती थी लेकिन सरकार बनने के बाद उनकी भाशा बदल जाती थी आप नेता के पास जाते थे तो नेता कहता था तुम कौन हो ये सोच ये अप्रोच मोधी ने बदल दी है आज केंद्र की बीजेपी सरकार हर देश वासी के दरवाजे पहुँच रही है और इसलिए आज बंगाल के करोडों लोगों को मुप्त राशन मिल रहा है ताकि कोई गरीब मां अपने बच्चों को भूखे देखने के लिए मजबूर नहों मोदी मुफ्त राशन भेटता है क्योंकि गरीब का चूला जलता रहे आज बंगाल की सवा करोड बेहनों को उजवला सिलिंडर मिला है चूले से निकलते दुवे से उसके शरीर में कुछ लोग कहते हैं कि एक दिन में चार सो सिगारेट का धुवा उस मां के शरीर में जाता है अगर दिल्नी में आपका बेटा आपके लिए बैठा हो तो ये दुवे से मुक्ति दिलाने के लिए सवा करोड माताओं को गैस का कनेक्शन देने का काम एक बेटे की तरह किया है मंगाल में हमने पांच करोड से ज़्यादा कॉंग्रेस का परिवारवार और कॉंग्रेस का तुष्टी करन और दूसरे वाम लेप लेप का अत्याचार और अनार की इन सारों को मिला दें ये सारी बुराईयों को एक जगा पर इखटी कर दें सब बनती है अकेली टी-म-सी कॉंग्रेस लेप और टी-म-सी ने बंगाल को कैसे तबा किया हमारा हावडा इसका साक्षी है बेटी आप हाथ नीचे करो मैं अखिर में इसको ले लूँगा आपसे आप हाथ नीचे करो मैंने देख लिया आए आप बड़े प्यार से चित्र बना के लाई हो मेरी टीम आकर क्या ले लेगी बेटा रोना मत रोना मत बेटा बद मुझे मिल जाएगा बेटा मैं ले लूँगा इसको लूँगा इसको आप बेटा थैंक यू थैंक यू बेटा थैंक यू एक समय था जब हावड़ा आउद्योकिक हब होवा करता था यहां की मीले यहां के कारखाने क्या कुछ नहीं था यहां सब कुछ था लेकिन पहले बाम लेप सीपियम वालों ने और फिर E.M.C. ने सारे उद्योगों को इंडस्ट्री को ठप करवा दिया यहां का रेडिमेंट गार्मेंट सेक्टर भी संगर्ष कर रहा है किसान मंडी में फसल नहीं बेच पा रहा है क्यों वहां भी T.M.C. के तोला बाजों ने कब जाकर रखा है तोला बाजों को कमिशन दिये बिना न खरीद हो सकती है और नहीं बिक्री हो सकती है T.M.C. ने गोटालों को अपना फूल टाइम बिजनेस बना लिया है साथियों कॉंग्रेस हो लेप्ट हो या इंडिया एनाइस की कोई और पार्टी ब्रस्टाचार इनका कॉमन केरेक्टर है इंडी गडबंदन की जाजा पार्टिया छीपकर गोटाले करती है लेकिन T.M.C. गोटालों की ओपन इंडिस्ट्री चलाती है यहां का लोट्री स्केम भी इसका उदारण है बंगाल की जंता यहां लोट्री गोटाले में अपनी मेहनत की कमाई गमा चुकी है इसका नुकसान बंगाल का युवा उठा रहा है इस लोट्री गोटाले के पीछे इस लोट्री गोटाले के पीछे कौन है कौन है कौन है इस लोट्री गोटाले के पीछे है TMC के करप्ट नेता और ये दूर दूर तक फैले हुए हैं लेकिन TMC सरकार उन्हें भी बचा रही है साथियों TMC सरकार केंद्र की योजनाओं में भी लूट खसोट की पूरी कोशिश कर रही है बाजपा सरकार गरीबों को प्रदान मंत्री आवाद देती है लेकिन यहाँ TMC सरकार केवल उन्हें लोगों को पैसा रिलीज करती है या तो वो TMC से जुड़े हैं या तो TMC वालों को कट देते हैं दूसरे गरीबों को ये लोग हमारी योजनाओं का लाव नहीं मिलने दे रहे हमने हर गर जल पहुंचाने के लिए जल जीवन मिशन शुरू किया बंगाल सरकार उसमें भी ब्रस्टाचार कर रही है ये राजनितिक फाइदे के लिए बंगाल की जनता को पानी के लिए तड़पा रहे हैं गरीब का हक मारने वाली टी एमसी को आप बीस मई को सजा देंगे या नहीं देंगे सजा देंगे के नहीं देंगे जबर्जस सजा देंगे उनको उखाड के फैक देंगे जाथियों पीमसी सरकार की प्राथविक्ता आप लोग नहीं है आप लोगों का हीत नहीं है पीमसी का तो एजंडा है गूस पेठियों का बला गूस पेठियों का हीत ये भारत के लोगों को बोहिरा गोतो बोहिरा गोतो बोलते हैं लेकिन दूसरे देशों से आए गूस पेठियों को बंगाल में कबजा दिलवाते हैं आप मुझे बताईए एक गुश पेठिये बोहिरा गोतो है या नहीं है कि ये बंगाल के लिए खत्रा है या नहीं है साथियों वोट बैंक पोलिटिस के लिए कॉंग्रेस लेप और टीमसी ने बंगाल की पहचान को दाव पर लगा दिया है कई इलाकों में यहां के लोग अल्पसंख्यक हो गए है टीमसी के एमेले खुले आम हिंदूओं को दमकी देते हैं वो कहते हैं कि हां हिंदू कम बचे हैं हम हिंदूओं को भागी रती में डुबो देंगे और टीमसी उसका भी बचाव करती हैं उसे सही ठहराती हैं तुष्टी करण का ऐसा खुला खेल इतना अवमानविय चहरा साथियों आज टीमसी सरकार में हमारी बहने सुरक्षित नहीं है यहां महिलाओं पर अत्याचार हो रहे हैं संदेश खाली में क्या हुआ पूरे देश ने देखा बेटियों के गुनगारों को बचाने में टीमसी की पूरी सरकार लग गई कौट को दखल देना पड़ा आज आरोपी सीबी आई की गिरप्त में है लेकिन पीमसी अभी भी उसके लिए बैटिंग कर रही है साथियों पीमसी और कॉंग्रेस में कुष्टी करन का कॉंपटिशन चल रहा है कॉंग्रेस के सहजादे कॉंग्रेस के सहजादे देश में सबकी संपत्ति की जाँच करवाना चाहते हैं वो आपकी संपत्ति की जाँच करवाएंगे आपकी कमाई आपकी जमीन उन लोगों में बाटेंगे जो इंडी एलाइंस के लिए वोट जिहाद करते हैं ये लोग आपके बाद भी आपकी संपत्ति में से आधा हड़ अपने की बात कर रहे हैं सहजादे कह रहे हैं कि वो इनहरिटेंस टैक्स लगाएंगे कॉंग्रेस पार्टी, SC, ST, OBC का आरक्षन भी मुस्लिमों को देने की बात कर रही है आप मुझे बताईए ऐसे लोगों को पार्लामेंट में बेजना चाहिए क्या ऐसे लोगों को सजा मिलनी चाहिए कि नहीं इनकी जमानत जबत होनी चाहिए कि नहीं साथियों विख्षिद मंगाल विख्षिद मंगाल का सपना सिरफ बीजेपी पूरा कर सकती है कि वो बीजेपी का संकल्प है आज हम बंगाल में ड्वाल क्लास इंफ्रासेक्टर बना रहे हैं आज हावडा में देश की पहली अंडर वोटर मेट्रो चल रही है पहले बंगाल को चार हजार करोड रुपे का रेल बजेट मिलता था हमारी सरकार 14,000 करोड रुपे रेल बजेट में बंगाल को दे रही है हम शालिमार और सांता गाची स्टेशनों को वर्ल क्लास बना रहे हैं यह किसका काम है यह किसका काम है यह किसका काम है यह मोदी सरकार का काम है हमने हावडा ब्रीज पर लाइट एंड साउंड शो शुरू करने की पहल की थी आज यह परियटकों के आकरशन का केंद्र बन रहा है साथियों आने वाली 20 मैं को आप केवल सरकार नहीं चुनेंगे आप बंगाल का बविश्य भी चुनेंगे आप बंगाल की सुरक्षा भी चुनेंगे बीजेपी ने बहुत बड़ी जिम्मेदारी के साथ हावडा से हमारे साथी रथीन चक्रवर्ती जी को और उलू बेरिया से बैठिये आप अरुन जी आप बैठिये प्लीज भाईया चोट लगेगी आपको उलू बेरिया से अरुन उदै पॉल चोधरी को हमने उमिद्वार बनाया है मेरा अनुरुद है इने भारी मतों से विज़ई बनाए जादा से जादा मतदान कराएंगे जादा से जादा मतदान कराएंगे ज़रा पूरी ताकत से बताएंगे जादा से जादा मतदान कराएंगे सभी पोलिंग बुठ जीतेंगे सभी बुठ पर कमल खिलाएंगे अच्छा मेरा एक काम करेंगे प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुचा देंगे सबको मेरा प्रणाम पहुचा देंगे गरगर मेरा प्रणाम पहुचा देंगे बोले भारत माता की भारत माता की भारत माता की वंदे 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 वन दे, वन दे, वन दे, वन दे